Hey everyone, welcome to knowledge centre for you. तो आज की वीडियो में हम विंटर ओलंपिक 2022 पर से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं तो उन सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को इस वीडियो में कवर करेंगे कि विंटर ओलंपिक 2022 में कितने खेल खेले जाएँगे, कौन-कौन से इवेंट्स होंगे और कितने मेडल्स के लिए ये इवेंट्स खेले जाएँगे और विंटर ओलंपिक 2022 में भारत का क्या पार्टिसिपेशन होगा, कितने एथलीट्स भारत के पार्टिसिपेट करेंगे इस ओलंपिक में, और साथ ही जितने भी ओलंपिक पर से भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं तो उन सभी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी आपको इस वीडियो में देखने मिलेंगे। तो आप इस वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाली है ये वीडियो आपके लिए। तो देखिए, विंटर ओलंपिक में सभी खेल ये बर्फ़ पर खेले जाते हैं, ठीक है। और 1924 में पहली बार फ्रांस में विंटर ओलंपिक खेल का आयोजन हुआ था और समर ओलंपिक और पैरालंपिक की तरह ही विंटर ओलंपिक का भी आयोजन ये हर चार सालों में किया जाता है। 1992 से पहले विंटर ओलंपिक और समर ओलंपिक का आयोजन ये एक ही साल में किया जाता था, लेकिन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी यानी आईओसी के डिसीजन के बाद 1992 के बाद विंटर ओलंपिक का आयोजन ये 1994 में हुआ और इस साल विंटर ओलंपिक खेल का आयोजन ये चीन के बीजिंग में होगा और ये 4 फरवरी से 20 फरवरी 2022 तक खेले जाएँगे। विंटर ओलंपिक का उद्घाटन ये बीजिंग नेशनल स्टेडियम में होगा, तो आप ये भी याद रखिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। 2022 के विंटर ओलंपिक खेल का आयोजन ये कहाँ पर होगा? तो ये होगा चीन के बीजिंग में और उद्घाटन कहाँ होगा? तो बीजिंग नेशनल स्टेडियम में। इस बार विंटर ओलंपिक खेल में सात खेलों के 109 इवेंट्स होंगे, यानी कुल 109 मेडल के लिए ये खेल खेले जाएँगे, ठीक है। और ये सात खेल कौन-कौन से होंगे? तो देखिए, biathlon, bobsledding, curling, ice hockey, luge, skating और स्कीइंग। तो ये सात खेल खेले जाएँगे इस बार विंटर ओलंपिक्स 2022 में। और भारत का पार्टिसिपेशन देख लेते हैं विंटर ओलंपिक में। तो विंटर ओलंपिक में भारत का कुछ खास पार्टिसिपेशन नहीं रहा है। 1964 से भारत ने विंटर ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था और तब से लेकर के अब तक भारत ने इसमें कुल मिला के 10 बार ही भाग लिया है और भारत ने अब तक एक भी मैच नहीं जीता, यानी एक भी मेडल नहीं जीता है विंटर ओलंपिक से। और देखिए, 2022 के विंटर ओलंपिक में भारत ने अब तक पार्टिसिपेशन भी नहीं किया है। तो लेकिन फिर भी अभी 3-4 महीने और बाकी हैं, तब तक कुछ और अपडेट हो जाएगी तो मैं उस पर भी अलग से वीडियो बना दूंगी। तो अब तक तो भारत का कोई पार्टिसिपेशन नहीं रहा है 2022 के भी विंटर ओलंपिक के लिए। तो हमने विंटर ओलंपिक 2022 के जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स थे तो उन सभी फैक्ट्स को जान लिया। अब हम यहाँ से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को भी कवर कर लेते हैं।
तो फर्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक और शीतकालीन ओलंपिक दोनों खेलों की मेजबानी करने वाला पहला शहर कौन सा बना है? कमेंट करके बताइएगा अगर आपको आंसर आते हो तो। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, बीजिंग। बीजिंग ये Winter olympic और समर ओलंपिक ये दोनों ही खेलों की मेजबानी करने वाला पहला शहर बना है। बीजिंग में पहली बार समर ओलंपिक का आयोजन ये 2008 में किया गया था, जिसमें भारत ने अपना पहला गोल्ड जीता था। वो 2008 के ही समर ओलंपिक में अभिनव बिंद्रा ने शूटिंग में गोल्ड मेडल जीता था और उस ओलंपिक का आयोजन ये कहाँ पर हुआ था? तो बीजिंग में हुआ था। और अब Winter olympic का भी आयोजन 2022 में बीजिंग में ही किया जाएगा। तो ये पहला शहर बना है जिसने ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन ये दोनों ही खेलों की मेजबानी की है। अब नेक्स्ट है 2026 के शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन किस देश में होगा? तो हर चार सालों में Winter olympic खेल का भी आयोजन होता है, तो इस बार बीजिंग में होगा और 2026 में इस ओलंपिक का आयोजन ये कॉर्टिना में होगा, ठीक है। तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा, कॉर्टिना में इस खेल का आयोजन होगा 2026 में। और देखिए 2018 में Winter olympic का आयोजन ये प्योंगचांग में किया गया था, ठीक है। और अगर बात की जाए समर ओलंपिक की, तो 2016 में ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में समर ओलंपिक खेल का आयोजन हुआ था और उसके बाद फिर 2020 में समर ओलंपिक का आयोजन होने वाला था, लेकिन उसका आयोजन कोरोना की वजह से 2021 में किया गया। तो वो कहाँ हुए थे अभी हाल ही में समर ओलंपिक? तो जापान के टोक्यो में किए गए थे उसका आयोजन। और 2024 में समर ओलंपिक खेल का आयोजन ये फ्रांस के पेरिस में किया जाएगा, ठीक है। और 2028 में समर ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ होगा? तो लॉस एंजलिस में होगा। तो आप ये भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखिएगा, समर ओलंपिक को भी आप याद रखिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो 2026 के Winter olympic का आयोजन ये किस देश में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा कॉर्टिना में। अब अगला क्वेश्चन है 2022 के बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक खेल का उद्घाटन किस स्टेडियम में होगा? तो इस Winter olympic खेल का आयोजन होगा बीजिंग के नेशनल स्टेडियम में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बर्ड्स नेस्ट, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन में बर्ड्स नेस्ट दिया है तो बर्ड्स नेस्ट करेक्ट होगा। बीजिंग नेशनल स्टेडियम को दूसरा नाम है बर्ड्स नेस्ट। अगर आपको ऑप्शन में बर्ड्स नेस्ट नहीं दिया होगा और बीजिंग नेशनल स्टेडियम दिया होगा तो ये भी करेक्ट है, और अगर बर्ड्स नेस्ट दिया होगा तो ये भी करेक्ट है, ठीक है। आप ये भी याद रखिएगा, बीजिंग नेशनल स्टेडियम को बर्ड्स नेस्ट स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शीतकालीन ओलंपिक में सबसे सफल राष्ट्र कौन सा है?
तो अब तक विंटर ओलंपिक में सबसे ज़्यादा मेडल्स कौन कौन से देशों ने जीते हैं? तो उसमें सबसे पहला नंबर आता है नॉर्वे का, ठीक है? ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। विंटर ओलंपिक में सबसे ज़्यादा अब तक मेडल्स जीते हैं नॉर्वे ने। नॉर्वे ने 22 गेम्स में 118 गोल्ड मेडल जीते हैं 111 सिल्वर और 100 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। यानी नॉर्वे ने कुल मिला के अब तक तीन सौ उनतीस मेडल्स जीते हैं विंटर ओलंपिक में। दूसरा देश है यूएसए। तो यूएसए ने टोटल 22 गेम खेले हैं और इसमें यूएसए ने 96 गोल्ड मेडल 102 सिल्वर और 84 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं, यानी दो सौ बयासी टोटल मेडल जीते हैं। और तीसरे नंबर का देश है जर्मनी। तो जर्मनी ने कुल विंटर ओलंपिक में 11 गेम्स खेले हैं और 78 गोल्ड मेडल 78 सिल्वर मेडल और 53 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। यानी जर्मनी ने कुल विंटर ओलंपिक्स में 209 मेडल्स जीते हैं। तो सबसे सफल राष्ट्र रहा है नॉर्वे, ठीक है? आप ये याद रखिएगा और यूएसए और जर्मनी को भी याद रखिएगा। ये टॉप थ्री कंट्रीज़ हैं जिन्होंने विंटर ओलंपिक में सबसे ज़्यादा मेडल्स जीते हैं। और अगर बात की जाए भारत की तो भारत ने अब तक एक भी मेडल नहीं जीता है और आशा करते हैं आने वाले कुछ सालों में भारत के पास भी मेडल्स हो विंटर ओलंपिक के थ्रू। अब नेक्स्ट देखते हैं बीजिंग 2022 के शीतकालीन ओलंपिक के शुभंकर का नाम क्या है। तो मैस्कॉट पर से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहाँ से भी आपको कई बार एग्जाम में क्वेश्चंस देखने मिल जाते हैं। तो आप ये भी याद रखिएगा कि 2022 के विंटर ओलंपिक के शुभंकर का नाम है बिंग ड्वेन ड्वेन, ठीक है? ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा, बिंग ड्वेन ड्वेन। और बिंग ड्वेन ड्वेन का अर्थ क्या है? तो बिंग का अर्थ है बर्फ, ये पवित्रता और शक्ति का भी प्रतीक है और वही ड्वेन ड्वेन ये बच्चों का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है? तो शीतकालीन ओलंपिक 2022 का मैस्कॉट है बिंग ड्वेन ड्वेन। और आप ये भी याद रखिएगा सोमाइटी, और ऑप्शन ए में देखिए विनीसियस, तो विनीसियस ये 2016 में जो ओलंपिक हुए थे समर ओलंपिक, तो उसका मैस्कॉट था। सोमाइटी ये मैस्कॉट था पैरालंपिक का 2020 में जो पैरालंपिक का आयोजन हुआ था, तो उसके शुभंकर का नाम ये सोमाइटी था। ऑप्शन डी में है मिराई तोवा, तो टोक्यो पैरालंपिक का आयोजन हुआ था समर ओलंपिक का, तो उसके मैस्कॉट का नाम ये मिराई तोवा था, ठीक है? तो आप ये मैस्कॉट भी याद रखिएगा, विनीसियस, सोमाइटी और मिराई तोवा। और बीजिंग के विंटर ओलंपिक के शुभंकर का नाम ये बिंग ड्वेन ड्वेन है।
नेक्स्ट है Beijing 2022 winter olympic के मशाल का नाम क्या है? तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बीजिंग 2022 के विंटर ओलंपिक के मशाल का नाम है फ्लाइंग, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट है। और फ्लाइंग इस मशाल का डिज़ाइन कैसा है? तो इसका डिज़ाइन एक सीधे पाइप के आकार का है जो ऊपर जाते जाते आकार में बड़ा हो जाता है और जो एक पुराने मशाल की तरह दिखता है। और इस मशाल के डिज़ाइनर का नाम ये ली जियानये है। और आपको पता है इस मशाल के लिए एक वैश्विक प्रतियोगिता रखी गई थी जिसमें एक सौ बयासी डिज़ाइन देखने को मिले थे, लेकिन आ, सबसे अच्छी डिज़ाइन इसको ही मान करके इसका चयन किया गया था। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। बीजिंग के 2022 के विंटर ओलंपिक के मशाल का नाम ये फ्लाइंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2018 के प्योंगचांग शीतकालीन ओलंपिक में भारत के कितने एथलीट्स ने हिस्सा लिया? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, दो एथलीट्स ने भारत के हिस्सा लिया था 2018 के प्योंगचांग विंटर ओलंपिक्स में। उनका नाम है शिवा केशवान और जगदीश सिंह। शिवा केशवान ने लज में मेन सिंगल में क्वालिफाई किया था और जगदीश सिंह ने क्रॉस कंट्री सिंग में पार्टिसिपेट किया था। तो आप ये दोनों ही एथलीट्स के नाम याद रखिएगा, 2018 के ओलंपिक में इन दोनों ने पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2018 के शीतकालीन ओलंपिक के ध्वजवाहक कौन थे? तो फ्लैग बियरर पर से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, यहाँ से भी आपको क्वेश्चंस देखने मिल जाते हैं। तो याद रखिएगा 2018 के विंटर ओलंपिक के ध्वजवाहक का नाम है शिवा केशवान, ठीक है, ये 2018 के विंटर ओलंपिक के ध्वजवाहक थे। और अगर बात की जाए समर ओलंपिक की, तो इस बार टोक्यो समर ओलंपिक के ओपनिंग सेरेमनी के ध्वजवाहक थे मनप्रीत सिंह और एमसी मैरीकॉम। मनप्रीत सिंह ये भारतीय हॉकी टीम के कैप्टन हैं और एमसी मैरीकॉम ये मुक्केबाज हैं भारतीय। और क्लोजिंग सेरेमनी के फ्लैग बियरर थे बजरंग पुनिया, जो कि रेसलर हैं। तो आप ये दोनों ही नाम याद रखिएगा, ओपनिंग सेरेमनी के भी और क्लोजिंग सेरेमनी के भी ध्वजवाहक के। और अगर बात की जाए पैरालंपिक की, तो टोक्यो पैरालंपिक के ओपनिंग सेरेमनी के ध्वजवाहक ये टेकचंद थे और टोक्यो पैरालंपिक के क्लोजिंग सेरेमनी की ध्वजवाहक ये अवनी लेखरा थी। ओके, तो आप ये दोनों ही नाम याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और अगर बात की जाए 2018 के विंटर ओलंपिक के ध्वजवाहक की, तो उनका नाम है शिवा केशवान। नेक्स्ट है ओलंपिक खेलों के ध्वज में पीली रिंग कौन से महाद्वीप को दर्शाती है? तो ओलंपिक का जो फ्लैग होता है उसमें अलग-अलग रंग के छल्ले होते हैं, तो वो पांच रिंग्स होती हैं, तो वो पांचों रिंग अलग-अलग महाद्वीपों को दर्शाती है। जैसे कि नीला रंग ये यूरोप कॉन्टिनेंट को दर्शाता है, काला रंग ये अफ्रीका महाद्वीप को दर्शाता है, लाल रंग ये अमेरिका महाद्वीप को दर्शाता है, हरा रंग ये ऑस्ट्रेलिया और पीला रंग ये एशिया महाद्वीप को दर्शाता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा एशिया महाद्वीप। और 1920 में पहली बार ओलंपिक का लोगो इस्तेमाल किया गया था, ठीक है? तो आप ये भी याद रखिएगा, ओलंपिक खेल का लोगो ये 1920 में इस्तेमाल किया गया था पहली बार। नेक्स्ट है 2020 के टोक्यो समर ओलंपिक में भारत ने कितने मेडल्स जीते? तो आप सभी को पता होगा टोक्यो समर ओलंपिक में भारत ने कुल सात मेडल्स जीते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। टोक्यो समर ओलंपिक में भारत को पहला गोल्ड मेडल ये नीरज चोपड़ा ने दिलाया। और जेवलिन थ्रो में मीराबाई चानू ने सिल्वर मेडल जीता, रवि दहिया ने सिल्वर मेडल जीता, पीवी सिंधु, लवलीना बोरगोहेन और मेंस हॉकी टीम और साथ ही बजरंग पुनिया, तो ये चारों ने ब्रॉन्ज मेडल जीता। तो आप ये सातों एथलीट्स के नाम याद रखिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 2020 के टोक्यो पैरालंपिक में भारत ने कितने मेडल्स जीते हैं? तो टोक्यो पैरालंपिक की बात की जाए तो भारत ने टोक्यो पैरालंपिक 2020 में 19 मेडल जीते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। 19 मेडल किस किस ने जीते? तो देखिए भारत ने टोक्यो पैरालंपिक में पाँच गोल्ड मेडल जीते हैं। अवनी लेखरा ये पहली महिला हैं जिन्होंने पैरालंपिक में गोल्ड मेडल जीता है। सुमित अंतिल, मनीष नरवाल, प्रमोद भगत, कृष्णा नागर, ये पाँचों एथलीट्स ने गोल्ड मेडल जीते। और आठ सिल्वर मेडल किस किस ने जीते? तो भाविना पटेल, निषाद कुमार, योगेश कथुनिया, देवेंद्र झंझारिया, मरियप्पन थंगवेलु, प्रवीण कुमार, सिंहराज अढ़ाना और सुहास यथिराज। तो इन आठ एथलीट्स ने सिल्वर मेडल जीते हैं टोक्यो पैरालंपिक में। तो देखिए सुंदर गुर्जार, शरद कुमार, अवनी लेखरा, हरविंदर सिंह और मनोज सरकार। तो अवनी लेखरा का नाम ये दो बार आता है। अवनी लेखरा ने दो बार मेडल्स जीते हैं पैरालंपिक में, एक गोल्ड मेडल और एक ब्रॉन्ज मेडल, और इन्होंने शूटिंग में मेडल जीता है, ठीक है। तो आप ये भी याद रखिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। मैंने अलग से ओलंपिक पर से भी वीडियो बनाई है, पैरालंपिक और समर ओलंपिक पर से भी, तो आपने उन वीडियोस को नहीं देखा होगा तो आप उन सभी वीडियोस को देख लीजिएगा। और मैंने शुरू से लेकर के एंड तक जितने भी मेडलिस्ट हैं तो उन पर से भी वीडियो बनाई है, तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देख लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसमें मैंने कवर किए थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला विंटर ओलंपिक खेल कहाँ खेला गया?
तो 1924 में पहली बार विंटर ओलंपिक खेल का आयोजन हुआ था और वो कहाँ पर हुआ था? तो फ्रांस में खेला गया था। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पहले समर ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ हुआ था और कब हुआ था, तो 1896 में एथेंस में पहली बार समर ओलंपिक खेल का आयोजन हुआ था और पहली बार पैरालंपिक खेल का आयोजन ये 1960 में रोम में किया गया था। तो आप ये तीनों ही ओलंपिक का याद रखिएगा। पहला समर ओलंपिक का आयोजन ये अठारह सौ छियानवे में एथेंस में किया गया था। पहला पैरालंपिक खेल का आयोजन ये 1960 में रोम में किया गया और पहले विंटर ओलंपिक खेल का आयोजन ये 1924 में फ्रांस में किया गया था। आई होप आपको ये इंफॉर्मेशन बहुत यूज़फुल लग रही होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। आपके लाइक्स एंड सब्सक्राइब ही हमें मोटिवेट करते हैं कि हम आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो बनाते रहें। तो लाइक करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना कब हुई? तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ही ओलंपिक खेल के डिसीजंस लेती है। तो इसकी स्थापना ये अठारह सौ चौरानवे में हुई थी और इसका मुख्यालय देख लिया जाए तो ये स्विट्ज़रलैंड के लुसाने में है। तो आप ये भी याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट है, समर ओलंपिक में मेडल जीतने वाली पहली महिला। तो इसका करेक्ट आंसर होगा कर्णम मल्लेश्वरी। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। कर्णम मल्लेश्वरी ने पहली बार समर ओलंपिक में मेडल जीता था और ये मेडल जीत के भारत की पहली महिला बन गई थी ओलंपिक में मेडल जीतने वाली। इन्होंने 2000 में आयोजित हुए सिडनी के ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था और इन्होंने वेट लिफ्टिंग में मेडल जीता था। ऑप्शन बी में है दीपा मलिक का नाम। तो दीपा मलिक ये पैरालंपिक खेल की एथलीट है। इन्होंने 2016 में आयोजित हुए रियो के पैरालंपिक में सिल्वर मेडल जीता था गोला फेंक में। ठीक है, तो आप इनका भी नाम याद रखिएगा। और ओलंपिक खेलों में 1900 में पहली बार महिलाओं ने भाग लिया था। तो यहाँ से ये भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है, आपको यहाँ से भी क्वेश्चन देखने मिल जाता है कि पहली बार ओलंपिक खेलों में महिलाओं ने कब भाग लिया, तो 1900 में भाग लिया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ओलंपिक खेलों के जनक किसे माना जाता है? तो ओलंपिक खेल के जनक ये पियरे डे कोबर्टिन को माना जाता है और सर लुडविग गटमैन इन्होंने पैरालंपिक खेल की शुरुआत की थी। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में पहला इंडिविजुअल पदक जीतने वाले प्रथम, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी खाशाबा जाधव। खाशाबा जाधव ने समर ओलंपिक में पहला इंडिविजुअल मेडल जीता था। वैसे तो समर ओलंपिक खेल की शुरुआत ये 1896 में हुई थी, लेकिन 1928 में पहली बार भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने एम्स्टर्डम ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था हॉकी में। लेकिन पहला इंडिविजुअल मेडल की बात की जाए तो पहला इंडिविजुअल मेडल ये भारत को खाशाबा जाधव ने दिलाया था रेसलिंग में। इन्होंने 1952 के हेलसिंकी ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता था, तो आप ये भी याद रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरालंपिक खेल में पहला पदक जीतने वाले भारतीय कौन बने? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी मुरलीकांत पेटकर। ठीक है, मुरलीकांत पेटकर ये पैरालंपिक खेल में मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बने। 1960 से ही पैरालंपिक खेल की शुरुआत हो गई थी, लेकिन भारत ने 1968 में पहली बार पैरालंपिक खेल में पार्टिसिपेट किया था और 1972 के हाइडलबर्ग ओलंपिक में स्विमिंग में मुरलीकांत पेटकर ने गोल्ड मेडल जीता था। तो ये पहला गोल्ड मेडल था जो कि पैरालंपिक खेल में भारतीय ने जीता था और वो थे मुरलीकांत पेटकर। इन्होंने पहला मेडल दिलाया भारत को पैरालंपिक में और वो कब दिलाया तो 1972 के हाइडलबर्ग ओलंपिक में स्विमिंग में इन्होंने मेडल जीता था। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। आई विश आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। जितने भी इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स थे और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस थे इस टॉपिक पर से, तो सभी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को मैंने इस वीडियो में कवर किया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर लीजिएगा और आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट किसी अमेजिंग वीडियो के साथ।